नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है Bollygrad Studioz में और मैं हूं अनुष्का त्यागी। प्रभास स्टारर adipurush की जब से घोषणा हुई थी तभी से विवादों में है ये फिल्म। पहले से ही दोस्तों इस फिल्म के vfx को लेकर लोगों ने काफी कुछ कहना शुरू कर दिया था। रिलीज के बाद से तो फिल्म बुरी तरह से विवादों में फंस चुकी है। अब तो इसकी पूरी टीम को लोग कोस रहे हैं और एक बार फिर बॉलीवुड को बॉयकॉट करने की मांग तेजी से हो रही है दोस्तों। साथ ही adipurush को बैन करने की मांग भी की जा रही है, जिसमें ना तो श्री राम के रूप में प्रभास पसंद आ रहे हैं और ना ही देवदत्त नागे को हनुमान जी के किरदार में पसंद किया गया। इस फिल्म के किसी भी एक रोल को दर्शकों ने नहीं सराहा और इसके डायलॉग्स भी बहुत विवादित हैं। दोस्तों सबसे ज्यादा दुख तो प्रभास के फैंस को लगा है, जिन्होंने उनसे बहुत उम्मीदें लगाई थी। लेकिन क्या आप जानते हैं कि adipurush में प्रभास मेकर्स की पहली पसंद नहीं थे, बल्कि एक बॉलीवुड हीरो थे। हाँ दोस्तों, अजय देवगन स्टारर तानाजी के निर्देशक om raut द्वारा निर्मित adipurush के लिए प्रभास को एक बार में फाइनल नहीं किया गया था, बल्कि वो एक बॉलीवुड हंक को इसमें लेने वाले थे। लेकिन दोस्तों उनसे बात नहीं बनी थी। अपनी film Tanaji the unsung warrior के ब्लॉकबस्टर साबित होने के तुरंत बाद om raut के पास ऑफर्स की बाढ़ आ गई थी और adipurush उनमें से एक थी। लेकिन दोस्तों जब शुरुआत में इसके बारे में चर्चा शुरू हुई तो बॉलीवुड हंक ऋतिक रोशन को मुख्य भूमिका के लिए सोचा गया था। दोस्तों ऋतिक रोशन डायरेक्टर om raut की पहली पसंद थे इस फिल्म के लिए, लेकिन अभिनेता ने फिल्म के लिए हामी नहीं भरी थी और कहा कि उन्हें निर्णय लेने के लिए समय चाहिए। om raut ने बाद में एक अलग प्रोजेक्ट के लिए दोस्तों एक हीरो से बातचीत शुरू की और फिर राघव की भूमिका लिए प्रभास को ले लिया गया था। हालांकि दोस्तों अगर आप सोचा और देखा जाए तो रामायण में श्री राम की भूमिका के लिए प्रभास कहीं से भी फिट नहीं बैठते। यहाँ ये समझने की जरूरत है, जब adipurush के बारे में सोचा गया तब om raut अकेले रामायण का रूपांतरण नहीं कर रहे थे, बल्कि दोस्तों उस दौरान दंगल और छिछोरे फेम नितेश तिवारी भी एपिक रिटेलिंग के लिए तैयारी कर रहे थे। संयोग से दोस्तों नितेश तिवारी ने भी ऋतिक रोशन को ध्यान में रखा और उनसे संपर्क किया और adipurush के लिए प्रभास को फाइनल कर लिया था। हालांकि दोस्तों बाद में नितेश तिवारी के रामायण प्रोजेक्ट के लिए भी हामी नहीं भरी थी। वैसे दोस्तों ऋतिक रोशन का भी अच्छा खासा फैन बेस है और उन्होंने कई ब्लॉकबस्टर फिल्में दी हैं। वैसे ऋतिक ने om raut की विवादित डायलॉग्स वाली फिल्म नहीं की तो दोस्तों अच्छा ही हुआ, वरना उनकी इमेज भी प्रभास जैसी बन जाती। लेकिन दोस्तों ऐसा भी हो सकता है कि वो इसमें बाहुबली स्टार से कहीं ज्यादा परफेक्ट होते और उनकी आवाज़ भी लोगों को काफी पसंद आती। वैसे दोस्तों जानकारी के लिए आपको ये भी बता दें कि फिल्म के लिए कृति सैनन भी सीता के रोल में मेकर्स की पहली पसंद नहीं थी। उनसे पहले ही फिल्म निर्माता अनुष्का शर्मा, अनुष्का शेट्टी, कीर्ति सुरेश और कियारा आडवाणी को लेना चाहते थे, लेकिन किसी कारण के चलते दोस्तों बात नहीं बनी। अब फिल्म सोमवार को सिनेमाघरों में क्रैश कर गई है, जिसके चलते कमाई में गिरावट आई है। साथ ही फिल्म के नेगेटिव रिव्यूज में दोस्तों इजाफा हो रहा है। आपको क्या लगता है, क्या adipurush अपने बजट जितना कमा पाएगी? हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। साथ ही आपको ये फिल्म कैसी लगी है हमें ये भी कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। इसी के साथ मैं लेती हूँ आपसे इजाजत। हमारी आज की राइटर है मनीषा जैन।